हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट फाइव वीडियो है और पार्ट फाइव वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज 28.1 पे और क्वेश्चन नंबर है फाइव। क्या निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए आंकड़ों का माध्य से माध्य विचलन निकालिए। तो हमें क्या करना है कि माध्य के सापेक्ष माध्य विचलन निकालना है यहाँ पर। तो यहाँ जो आपके पास आंकड़ा है अवर्गीकृत बारंबारता बंटन के रूप में दिया है। तो इससे मैंने मीन डेविएशन निकालने के लिए आपको बताया था, मीन डेविएशन निकालने के लिए बताया था मीन के सापेक्ष क्या बताया था, तो हो जाएगा sigma I equal to one to N F I into में एक्स आई माइनस में माध्य, ठीक है, और बटा में sigma I equal to one to N F I, यही ना फॉर्मूला बताया था। तो पहले मुझे इन मानों को निकालना होगा तभी हम निकाल पाएंगे माध्य विचलन। तो चलिए मैं क्या करता हूं, यहां पर एक चार्ट बना लेता हूं, ठीक है। इसमें क्या करूंगा, तो एक्स आई एफ आई के लिए स्थान चाहिए, फिर उसके बाद हमें निकालना होगा एफ आई एक्स आई, क्योंकि मुझे माध्य भी निकालना है ना जी, ठीक है। फिर उसके बाद निकालना होगा एक्स आई माइनस माध्य, और फिर उसके बाद हमें F I X I minus माध्य से गुना कर देंगे। तो हमने इसमें पांच कॉलम बना लिए इस तरह से, ठीक है। अब देखिए इसके बाद यहाँ पे मैंने एक्स आई के लिए स्थान दिया, यहाँ पे हमने एफ आई के लिए, ठीक है। और यहाँ पे अब मैं लिखूंगा एफ आई एक्स आई। आपको इसकी क्या जरूरत है सर, तो पहले मुझे माध्य निकालना होगा तभी ना हम लोग यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। तो पहले इतना काम कर लेते हैं, सबसे पहले हमारा एक्स आई एफ आई दिया है तो इससे पहले माध्य निकाल लेते हैं, तभी ना माध्य के सापेक्ष माध्य विचलन निकलेगा। पांच सात नौ दस बारह पंद्रह, एफ आई दिया हमारे पास आठ छ दो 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 छ। चलिए इसमें गुना करते हैं, पांच अठे चालीस, छह सात बयालीस, नौ दूना अठारह, दस दूना बीस, बारह दूना चौबीस और पंद्रह छक्का नब्बे, ठीक है। अब यहाँ पे लिखेंगे sigma I equal to one to N F I, जो इनका सम होगा इसको जोड़ेंगे, ठीक है। तो देखो ना, आठ और छह चौदह, चौदह दो सोलह, अठारह, सोलह दो अठारह, अठारह और दो बीस, और बीस छह छब्बीस हो रहा है एफ आई। और यहाँ पर हम लोग एफ आई एक्स आई को जोड़ लेते हैं, तो ये किसका वैल्यू होगा, sigma I equal to one to N, ये होगा एफ आई एक्स आई का, ये ना होगा जी, इसका सम सिग्मा से रिप्रेजेंट होता है ना जी। तो ये तो ये क्या आएगा आपका, तो ये जोड़ने पर आएगा आपका दो सौ चौंतीस। तो हम लोग जानते हैं माध्य निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होता है? Sigma i equal to one to n F I X I और बटा में sigma i equal to one to n F I, है ना बता रखा है मैंने। तो 234 में भाग कर देंगे कितना से? 26 से। कितना बार में कट जाएगा? 9 बार में कट जाएगा। ठीक है, तो 9 आ गया यहाँ पर माध्य, माध्य कितना आ गया? 9 आ गया। अब मुझे क्या करना होगा, एक्स आई में से माध्य को घटाकर उसका धनात्मक मान, मोड में दिया मैंने एन धनात्मक मान, तो ये रहा। पांच में से घटाएंगे नौ को तो माइनस चार आएगा, लेकिन मोड है तो प्लस का चार हो जाएगा। सात में से नौ घटाएंगे तो माइनस दो, लेकिन पॉजिटिव लेंगे क्योंकि मोड में है। नौ में से नौ घटाएंगे जीरो, दस में से नौ घटाएंगे एक, बारह में से नौ घटाएंगे तीन, ठीक है, और फिर पंद्रह में से नौ घटाएंगे छह। समझ गए ना? चलिए अब क्या निकालना होगा हमें, एफ आई। देखो यहाँ जो जरूरत है उसी के अनुसार F I X I minus का माध्य, यानी कि मुझे क्या करना होगा, इसमें से इस एफ आई से गुना करना होगा, गुना करना होगा ना जी। तो आठ चौका बत्तीस, छह दूना बारह, फिर दो में जीरो सुबह जीरो, फिर उसके बाद दो में करेंगे एक से दो, दो में करेंगे तीन से छह, और छह में छह से करेंगे तो छत्तीस। अब इनको जोड़ते हैं तो इसमें भी अब सिग्मा लग जाएगा, sigma I equal to one to n इसमें लिख सकते हैं, किसका वैल्यू होगा एफ आई इंटू में एक्स आई माइनस में माध्य, इसका सम निकल के आएगा। तो इसको जोड़ते हैं हम लोग, यहाँ पर इस सबको जोड़ने पे आ जाएगा अट्ठासी। तो हम इस फॉर्मूला में लगा देंगे मीन डेविएशन बराबर में क्या हो जाएगा, तो इसका सम निकल के आया अट्ठासी और F I sigma F I X I है, सिग्मा एफ आई है छब्बीस, काट देते हैं, ये तेरह बार में, ये चौवालीस बार में, चौवालीस में तेरह से भाग करेंगे तो आपका आ जाएगा three point three eight four six one. Point के बाद दो ही अंक लेंगे, तो हम लोग पढ़े हुए हैं कि पॉइंट के बाद जो दूसरा दूसरा अंक लिखेंगे ना उसको एक अंक बढ़ा के बाकी अंकों को हटा देते हैं। तो 3.39 जो होगा इसका मीन डेविएशन आ जाएगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखा जाए, इसी में का दो नंबर देख लेते हैं।